Guys, this is Kamlesh Verma and I welcome you all in Arora IAS, and this is lecture number 14 of our ancient Indian history series in which we are going to begin our journey with Maurya period. ठीक है, अब पिछले लेक्चर में हमने काफ़ी चीज़ें डिस्कस की थी, तो उसको एक बार रिवाइज करते हैं, उसके बाद we will start with the Maurya period. देखो, मैंने आपको बताया था कि पिछले पीरियड में मेनली दो चीज़ें होती हैं, मतलब आखिरी आखिरी में एक तो जो रूलर बनते हैं उनका नाम था धनानंद। ठीक है, अब धनानंद के टाइम पे इन्वेजन होता है अलेक्जेंडर द ग्रेट का, ठीक है, सिकंदर का इन्वेजन होता है। अब इसी इन्वेजन को देखते हुए कौटिल्य थोड़ी सी अपनी बुद्धि यूज़ करते हैं और लगभग जो पूरा इंडिया है उसको यूनाइटेड करवा देते हैं। ठीक है, वो कंप्लीट इंडिया को यूनाइट हो जाता है। तो पहला फीचर था अलेक्जेंडर के इन्वेजन का। मैंने बताया सबसे बड़ा इंपैक्ट यही था कि जो इंडिया था वो अंडर द मौर्यास पहली बार यूनाइटेड हुआ था। मतलब आज तक इंडिया ऊपर से लेके, मतलब नॉर्थ से लेके साउथ तक कभी भी यूनाइटेड नहीं था। पहली बार किसने यूनाइट किया? हमारे chandragupta maurya ने, under the guidance of Kautilya साहब। ठीक है, तो पहली चीज़ ये हुई। Sorry for the problem, there was some disturbance, okay, sorry for the problem. ठीक है, तो what we were discussing, we were discussing कि भाई पहला जो इम्पैक्ट आया, ठीक है, जो पहला नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा हमारे अलेक्जेंडर ग्रेट का, आप कह सकते हैं हमारे लिए पॉजिटिव था, वो था क्या कि कंप्लीट इंडिया यूनाइटेड हो गया। ठीक है, कंप्लीट इंडिया यूनाइटेड हो गया। लेकिन क्या यही एक रीज़न था जिसकी वजह से इंडिया यूनाइटेड हुआ कि भैया अलेक्जेंडर द ग्रेट आए so we will be united? ऐसा तो नहीं था, because जो अभी भी वेस्टर्न पार्ट था यूनाइटेड नहीं था, इसलिए उन्होंने अलेक्जेंडर द ग्रेट ने बहुत आराम से वेस्टर्न पार्ट को, मतलब पंजाब तक के पार्ट को बहुत आराम से हरा दिया था। तो आप कह सकते हैं यही बस एक रीज़न नहीं था इंडिया को यूनाइट करने का अंडर द मौर्यास, बल्कि एक दूसरा रीज़न भी था जिसका नाम था धनानंद। मैंने आपको बताया था धनानंद जो भी प्रैक्टिसेस अपनाते थे वो काफ़ी, आप कह सकते हो, बैड प्रैक्टिसेस थी टैक्सेशन की, मतलब बहुत बेकार तरीके से वो टैक्सेस को वसूला करते थे जो लोगों को पसंद में नहीं आता था। और वहीं हमारे सामने कौटिल्य साहब खड़े थे जो कि डरा रहे थे लोगों को कि भैया अलेक्जेंडर का इन्वेजन होगा, आप सभी को मार दिया जाएगा, आप सभी का गहना लूट लिया जाएगा, और ऊपर से आपके जो धनानंद रूलर हैं बिल्कुल भी उनके खिलाफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो ultimately you choose my candidate that is chandragupta maurya। ठीक है, तो ये सब उन्होंने साफ साफ तरीके से बताया और लोगों की सपोर्ट से आप ये नहीं कह सकते कि chandragupta maurya सिर्फ अथॉरिटेरियन रिजीम से स्टैब्लिश हुए, कंप्लीट डेमोक्रेटिक सपोर्ट था उनको, because Dhanananda को लोग पसंद नहीं करते रहे थे। और कौटिल्य साहब की बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी थी जो कि, जो कि एक लाख वाले बंदे को हरा के चली गई। मतलब उनके पास मैंने बताया था एक लाख की सेना थी, बट आप सोचो किस तरीके से एक लाख की सेना हारी, because एक लाख की सेना कहाँ लगी थी? बॉर्डर में लगी थी। और यहाँ पर उन्होंने इंटरनल चीज़ों को पलट दिया, ठीक है, इंटरनल चीज़ों को पलट दिया और राजा बन जाते हैं, सिंहासन में बैठ जाते हैं। ठीक है, तो ये सब हम डिस्कस करेंगे आगे। So I think you are clear with कि भाई कैसे अब ये जो हमारे नंदास की गलती की वजह से और अलेक्जेंडर का थोड़ा बहुत सपोर्ट मतलब की वजह से किस तरीके से हमारा जो mauryan empire है वो स्टैब्लिश होता है, किस तरीके से हमारा mauryan empire स्टैब्लिश होता है। ठीक है, तो let us begin with the Mauryan empire. Before that I would like to tell you about our PGP program.
This time 35 plus students are writing mains from our side and जिनके 100 प्लस स्कोर्स हैं, जिनके प्रूफ आपको हमारे Telegram चैनल में मिल जाएंगे या फिर हमारी वेबसाइट में भी मिल जाएंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है regarding our program, so you can directly contact on these two numbers. और ये हमारी कुछ माइंड मैप बुक्स हैं जो कि आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी रिवीजन पर्पज़ के लिए। रिसेंट में हमने एथिक्स की माइंड मैप बुक निकाली है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं ऑन द फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन। ठीक है, सो नाउ लेट्स बिगिन। तो सबसे पहली बात तो मैं आपको बता चुका हूँ कि भैया जो हमारे चंद्रगुप्त साहब हैं उन्होंने इंडिया को पहली बार यूनाइट किया था। उन्होंने पहली बार इंडिया को यूनाइट किया था। उसके रीज़न भी बता दिया मैंने आपको, अलेक्जेंडर द ग्रेट और धनानंद। ठीक है, Alexander the great and Dhanananda. तो अब आप ये सोचो, ये सब हुआ था अप्रॉक्सीमेटली 300 बीसी के आसपास। ठीक है, ठीक है, 300 बीसी के आसपास हुआ था। तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिली कैसे? इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिली कैसे? वेदास जिंदा हैं तो उनकी इन्फॉर्मेशन मिल गई, लेकिन वहाँ पर इतना सारा मतलब दैट मीन्स आपका यूनाइटेड हुआ था इंडिया और भी बहुत सारे इवेंट्स हुए थे, तो वो सब हमें कैसे पता चलता है? उसके कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स होंगे। तो first let us learn about those record, because UPSC इनके बारे में पूछ चुकी है, इसलिए मैं यहाँ पर रिकॉर्ड्स बता रहा हूँ ये वाले। ठीक है, तो सबसे पहला जो रिकॉर्ड है हमारे पास लिटरेरी रिकॉर्ड है। ठीक है, लिटरेरी रिकॉर्ड मतलब बुक्स हमारे पास कुछ अवेलेबल है, और बुक्स के नाम पे हमारे पास मिली दो चीज़ें अवेलेबल हैं। एक है अर्थशास्त्र written by Kautilya, you know it. इसके बाद दूसरी है विशाखा दत्ता की मुद्रा राक्षस। इसके बाद तीसरी जो बुक आती है वो आती है मेगास्थनीज की इंडिका। इन तीनों बुक में हमें कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है रिगार्डिंग द मौर्यंस। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं अर्थशास्त्र की। जो अर्थशास्त्र बुक है that was written by Kautilya. ठीक है, इनको चंद्र, इनको एक्चुअली विष्णुगुप्त भी कहा गया है। ठीक है, विष्णुगुप्त भी कहा गया है और चाणक्य भी कहा गया है। ठीक है, चाणक्य भी कहा गया है। अलग अलग नाम डिफरेंट डिफरेंट जगह में आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, क्या कहा गया? विष्णुगुप्त, चाणक्य एंड कौटिल्य। ठीक है, और he was contemporary of Chandragupta Maurya. Simple सी बात है भैया, कौटिल्य को बना, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य को बनाया किसने? कौटिल्य ने। तो अल्टीमेटली उनके कॉन्टेम्प्रेरी होंगे ही। ठीक है, अब नेहरू जी ने, नेहरू जी ने हमारे जो कौटिल्य है उनको इंडियन मैकियावेली कहा है, और इनके लिए उनका काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ है, बिकॉज अगर आप दोनों को स्टडी करेंगे, ठीक है, कौटिल्य को स्टडी करेंगे और मैकियावेली को स्टडी करेंगे, ही belong to the Rome, that is Italy part को बिलोंग करते थे, तो जो दोनों की बुक है उनके हिसाब से ये पता चलता है कि जो हमारे कौटिल्य की थिंकिंग थी, जो कौटिल्य का रियलिज्म था, that was much greater than, much greater than Kautilya, that Machiavelli. So Mac Kautilya should not be called as Indian Machiavelli, instead Machiavelli should be called as Italian Kautilya. ठीक है, तो इसके लिए काफ़ी क्रिटिसिज्म होता है बिकॉज उन्होंने गलत लिखा। हमारे जो नेहरू साहब हैं उन्होंने मैकियावेली की तारीफ़ की इंस्टेड ऑफ कौटिल्य, तो उसके लिए काफ़ी क्रिटिसिज्म भी होता है। मैं इंडियन हूँ इसलिए उनकी तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, आप बुक पढ़िएगा, अगर आप पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं तो you must be knowing that कि भाई कौटिल्य साहब की जो बुक है वो कैसी धांसू बुक है, अभी भी काफ़ी एलिजिबल है आपको किंग बनाने के लिए। ठीक है, और ये जो अर्थशास्त्र बुक है इसको डिस्कवर किया था आर शा, आर श्यामा शास्त्री ने। तो पीसीएस के लिए नाम याद रखना, आर श्यामा शास्त्री ने 1904 में। मतलब सोचो 1904 तक किसी को पता ही नहीं था कि भैया कौटिल्य नाम का कोई बंदा भी है और अर्थशास्त्र नाम की कोई बुक भी है। तो आप समझ में आया कि क्यों ब्रिटिश हमारे ऊपर रूल कर रहे थे, बिकॉज उन्होंने हमें दबा के रखा था, ठीक है। वो लोग दिखा रहे थे कि भैया आपके पास रूलिंग करने की कैपेबिलिटी नहीं है, लेकिन हमने दिखा दी कि हमारे पास अर्थशास्त्र है, ठीक है। अब जो कंप्लीट अर्थशास्त्र बुक है वो एक्चुअली सिर्फ एक बुक नहीं है, वो एक्चुअली टोटल मिला के पंद्रह बुक की वैल्यू में है। ये for example Harry Potter, Harry Potter one two three four five, उसी प्रकार से इसके पंद्रह पार्ट हैं, ठीक है। इसी प्रकार से इसके पंद्रह पार्ट है और इसमें इन टोटल एक सौ अस्सी चैप्टर्स देखने को आपको मिलेंगे। कितने? एक सौ अस्सी चैप्टर देखने को मिलेंगे। और ये जो बुक है इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है, तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला जो पार्ट है, पहला जो पार्ट है वो डील करता है किंग एंड उनकी काउंसिल के बारे में कि फॉर एग्जाम्पल कि किंग किस तरीके का होना चाहिए, किंग को क्या क्या काम करना चाहिए, किंग को दैट मीन्स कैसे अपनी लाइफस्टाइल जीनी चाहिए, ये सब इन्फॉर्मेशन है उसमें, ठीक है। और वहीं दूसरी तरफ उनकी जो काउंसिल है, मतलब मिनिस्टर, मिनिस्टर को कैसा होना चाहिए, मिनिस्टर पढ़ा लिखा होना चाहिए एंड एवरीथिंग इज देयर. मतलब किंग एंड काउंसिल के बारे में जो भी एडवाइस है उन्होंने अपने पहले पार्ट में दी है। इसके बाद दूसरे पार्ट में है सिविल और क्रिमिनल लॉ के बारे में, मतलब जो भी लॉज की बुक है ना, अपने यहाँ पर आईपीसी हो गया, सीआरपीसी हो गया, तो सेकंड पार्ट में ये सब मेंशन है, ठीक है। और काफ़ी टॉर्चरस पनिशमेंट हुआ करती थी उनके टाइम पे। फिर तीसरा है डिप्लोमेसी और वॉर, डिप्लोमेसी एंड वॉर। तो सिंपल सी बात है कि भैया आप इंटरनेशनल पॉलिटिक्स खेलोगे, आपको अगर इतने सारे वॉर जीतने हैं तो आपको कुछ ना कुछ स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल किसी कौटिल्य साहब ने बोला है कि अगर आप कमज़ोर राजा हो, ठीक है, तो आप वक्त का इंतजार करो, अपने जो बड़े राजा हैं उनके साथ संधि कर लो और फिर जैसे ही आप कम ताकतवर हो जाए तो उसको हरा के उसके लैंड पे कब्जा कर लो। तो इस टाइप की बहुत सारी स्ट्रैटेजी हमारे कौटिल्य साहब ने दी है अपनी बुक्स में, ठीक है। समझ में आई अर्थशास्त्र के बारे में। तो उनके जो बुक है उसमें जो भी कंप्लीट किस तरीके से यूनिफिकेशन हुआ इंडिया का और क्या सोशल इकोनॉमिक कंडीशन थी, वो सब भी इस बुक में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये हमारा होगा पहला इंपॉर्टेंट सोर्स। अब दूसरे पे आते हैं। दूसरा जो है वो है विशाखा दत्त की मुद्रा राक्षस, ठीक है, विशाखा दत्त की मुद्रा राक्षस बुक। अब जो विशाखा दत्त है वो एक्चुअली उन्होंने एक संस्कृत में ड्रामा लिखा था, संस्कृत में एक ड्रामा लिखा था and he belong to the Gupta period, ठीक है। गुप्ता पीरियड में उन्होंने क्या ड्रामा लिखा था संस्कृत में, उन्होंने ये लिखा था कि किस तरीके से chandragupta maurya ने किसकी मदद से, कौटिल्य की मदद से नंदास को उखाड़ के फेंक दिया और मौर्यन डाय और maurya dynasty का स्टैब्लिशमेंट किया, ठीक है। ये उस बुक में लिखा हुआ था। समझ में आया? अब हमें कैसे पता चला कि कौटिल्य ने मदद की थी, chandragupta maurya एंड एवरीथिंग, ये चीज़, ठीक है। और साथ ही साथ उस टाइम पे सोशल इकोनॉमिक कंडीशन कैसे होती थी, फॉर एग्जांपल कितने लोग रईस थे, कितने गरीब थे, किस टाइप की प्रैक्टिसेस हुआ करती थी, वो सब भी आप देखोगे उस सब का भी मतलब मेंशन इस बुक में देखने को मिलता है। याद रखना विशाखा दत्त की मुद्रा राक्षस belong to the Gupta's period, गलती से मौर्य पीरियड टिक मत कर देना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बुक आती है मेगास्थनीज की इंडिका। देखो जब हमारे chandragupta maurya हैं, जब वो सेल्यूकस निकेटर को हराते हैं, who was governor of Alexander the Great, सो उस टाइम पे जब हार जाते हैं तो अपना एक डिप्लोमेट देते हैं वो chandragupta maurya के कोर्ट में, तो उनका नाम था मेगास्थनीज, उनका नाम था मेगास्थनीज। उन्होंने एक बुक लिखी थी इंडिका, जहाँ पर उन्होंने कंप्लीट जो पाटलिपुत्र जो कैपिटल सिटी हुआ करती थी उस टाइम की, तो उसके बारे में कंप्लीट दैट मीन्स आप कह सकते हैं डिस्कशन किया है। जैसे फॉर एग्जांपल कि भैया किस टाइम से मिलिट्री को ऑर्गेनाइज किया गया था, किस तरीके से maurya एडमिनिस्ट्रेशन चलता था, तो जो चीज़ आपने सुनी है कि उस टाइम पे सेंसस हुआ करता था और कंप्लीट प्रोसेस थी, वो सब हमें मेगास्थनीज की बुक से देखने को मिलता है, ठीक है, समझ में आया। तो अब हमारे यहाँ पर लिटरेरी सोर्सेज हो जाते हैं कंप्लीट। इसके बाद जो नेक्स्ट सोर्स आता है वो है एडिक्ट्स, मतलब इंस्क्रिप्शंस, मतलब जो चीज़ें पत्थरों में लिखी हुई है, यहाँ वहाँ लिखी हुई है, तो वो सब चीज़ें, ठीक है। अब मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ और टेक्निकल सेंस में नहीं जा रहा हूँ कि इंस्क्रिप्शन क्या होते हैं, एडिक्ट्स क्या होते हैं, लिटरेरी सोर्सेज क्या होते हैं, because that is not our part. UPSC पूछना नहीं वाला है आपको, यहाँ पर हिस्टोरियन नहीं बनना है, आपको सिर्फ तीन से चार ईजी वाले क्वेश्चन करके कम से कम सात आठ मार्क्स निकाल लेना, जिससे आपका कट ऑफ बन जाए, ठीक है। सिर्फ इतना ही एंशिएंट हिस्ट्री को इज्जत देना, उससे ज़्यादा मत देना, नहीं तो वो आपकी इज्जत उतार के चला जाएगा एंशिएंट इंडिया, ठीक है, बिकॉज एंशिएंट इंडिया बहुत टफ है। सो <clears throat> हमारे जो अशोका के इंस्क्रिप्शंस हैं वो किस लैंग्वेज में लिखे थे? पाली में लिखे थे। किस में लिखे थे? पाली में। और कौन सी स्क्रिप्ट में? ब्राह्मी स्क्रिप्ट में। इसको डिसाइफर किसने किया? हमारे जेम्स प्रिंसेप ने in the year nineteen eighty eighty eighteen thirty seven. मतलब आप कह सकते हैं हमें 1830 से पता चल चुका था किसका कि कोई अशोका नाम का बंदा भी हुआ करता था, कोई mauryan empire भी था। ये सब चीज़ें किसकी वजह से पता चली हमें? जेम्स प्रिंसेप के दौरान, ठीक है, उनकी मदद से पता चली हुआ था ब्रिटिश, ठीक है। अब देखो, अब जो हमारे अशोका के इंस्क्रिप्शन है वो पूरे इंडिया में मिलते हैं, इवन अफगानिस्तान में मिलते हैं। तो उसका प्रूफ ये है, अगर फॉर एग्जांपल आप सोचो कि अभी हमारा इंडिया का झंडा लगा हुआ है कहाँ पर? पाकिस्तान में, ठीक है। अगर मान लो इंडिया का झंडा पाकिस्तान में लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमारा वहाँ पर लगभग कब्जा हो चुका है, ठीक है, समझ में आ रहा है? आई थिंक अच्छे से एग्जाम्पल देना पड़ेगा। मान लो हमारा वॉर हो रहा है, ठीक है, हमने उनके पार्लियामेंट जाके हमारा झंडा फहरा दिया, तो इन शॉर्ट हमने उस पर कब्जा कर लिया। तो सेम चीज़ यहाँ पर है, अगर हमारा जो इंस्क्रिप्शन कोई भी मिला है अफगानिस्तान में, उसका मतलब ये है कि हमने हमारा वहाँ पर कभी रूल रहा होगा, ठीक है। आप एम्बेसी को कंसिडर मत करना, ठीक है, एम्बेसी को कंसिडर मत करना, बस मैं इतना बोल रहा हूँ कि पाकिस्तान में पाकिस्तान के झंडे होंगे, इंडिया में इंडिया के झंडे होंगे, ठीक है। लेकिन अगर हमारा कहीं पर झंडा लगा हुआ है, मतलब वहाँ तक हमारी रीच है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारा झंडा केरला में लगा तो केरला इज़ आर पार्ट, ठीक है। अगर हमारा झंडा गुजरात में लगा तो गुजरात इज़ आर पार्ट, अगर हमारा झंडा कश्मीर लगा तो Kashmir is our part. In the same way जो अशोका जो इंस्क्रिप्शन है वो कहाँ? अफगानिस्तान में मिलते हैं, मतलब अफगानिस्तान जो था इन जो अशोकन empire का पार्ट था, ठीक है, मतलब maurya empire का पार्ट था। अब वहाँ पर जो भी इंस्क्रिप्शन उन्होंने लिखे थे खरोस्ती स्क्रिप्ट में लिखे थे, ब्राह्मी स्क्रिप्ट का यूज़ नहीं किया था बिकॉज वहाँ के लोगों को खरोस्ती स्क्रिप्ट ही आती थी, ठीक है। उसी प्रकार से उनके फोर्टीन मेजर एडिक्ट्स हैं जिससे हमें उनकी काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है। अशोका के धामा के बारे में पता चलता है जो उन्होंने प्रपोगेट किया था, जो कि हम आगे पढ़ेंगे, डोंट वरी, ठीक है। और उसके बाद कलिंगा में भी उसके काफ़ी इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जो बताता है कि किस तरीके से उन्होंने कलिंगा का कॉन्कर किया, ठीक है। तो मतलब इन शॉर्ट कि जो इंस्क्रिप्शंस हैं उनसे हमें अशोका के बारे में पता चलता है। तो I think you are clear with भाई हमें कैसे पता चला कि कोई Maurya Empire टाइप का एम्पायर था और किस तरीके से Maurya Empire की स्टैब्लिशमेंट हुई, मतलब किस तरीके से धनानंद की पॉलिसी ने और अलेक्जेंडर की पॉलिसी ने हमारे इंडिया का यूनिफिकेशन किया, किस तरीके से हमारे इंडिया का यूनिफिकेशन हुआ, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं हमारे पहले रूलर में जिनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, जिनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ चंद्रगुप्त मौर्य थे, he was actually founder of Mauryan empire, और उन्होंने 25 साल की एज में ही धनानंद को हरा के नंदा डायनेस्टी ख़त्म करके खुद की डायनेस्टी स्टैब्लिश कर दी थी, ठीक है, खुद की डायनेस्टी स्टैब्लिश कर दी थी। और उनको मदद किसने की थी? कौटिल्य ने। उनको चाणक्य और विष्णुगुप्त भी कहा गया, उनको चाणक्य और विष्णुगुप्त भी कहा गया। लेकिन जब शुरू शुरू में उनका एम्पायर स्टैब्लिशमेंट हुआ था, अगर आप यहाँ पर मैप में देखेंगे तो it was till, let me change the colour, आपको उनका एम्पायर सिर्फ और सिर्फ नर्मदा रिवर तक देखने को मिलेगा, मतलब जिसमें ये नर्मदा रिवर तक बस देखने को मिलेगा, तो धनानंद का है, दिस इज दिस पार्ट, ठीक है, ठीक है। इन शॉर्ट मतलब आप कह सकते हैं कि ये पार्ट एक्चुअली में जब शुरू शुरू में बिल्कुल उन्होंने नंदा राज को हराया था तो उस टाइम पे हमारे जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं उनको ये पार्ट मिला था, ठीक है, यही वाला मैप देखो सेकंड वाला, ये पार्ट मिला था, ठीक है। ये जो आ, अभी उनके पास देखने को मिल रहा है एक्स्ट्रा जो पार्ट है उस टाइम पे नहीं था, ठीक है, उस टाइम पे नहीं था। तो अल्टीमेटली उनको ये पार्ट 25 की उम्र में मिल गया था, ठीक है, 25 की उम्र में मिल गया था। लेकिन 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 सिंपल सी बात है, यहाँ पर लड़ाई तो थोड़ी बहुत होनी है, ठीक है, लड़ाई तो थोड़ी बहुत होनी है। ये जो हमारे सेलुकस निकेटर थे, ठीक है, सेलुकस निकेटर थे, इन्होंने हमारे जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं उनके ऊपर अटैक कर दिया, and he was a governor of Alexander, ठीक है। और यहाँ पर हमारे चंद्रगुप्त मौर्य ने बहुत ही आराम से सेलुकस निकेटर को हरा दिया, बिकॉज उनको सपोर्ट था किसका, कौटिल्य का, ठीक है। और एक ट्रीटी साइन होती है, एक ट्रीटी साइन होती है जिसमें जो भी वेस्टर्न पार्ट था, मतलब आप देख सकते हो अफगानिस्तान, अफगानिस्तान तक, मतलब इंडस रिवर तक का जो भी पार्ट था वो सब आप देखोगे Maurya को, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिया जाता है। साथ ही साथ सेल्यूकस निकेटर अपनी डॉटर भी मौर्यन प्रिंस मतलब चंद्रगुप्त मौर्य को देते हैं, यहाँ प्रिंस नहीं होना चाहिए, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य को देते हैं। इसके बाद अब ये जो हमारे चंद्रगुप्त मौर्य हैं वो सेल्यूकस निकेटर को 500 एलिफेंट देते हैं। तो ये सब जानने की कोई जरूरत नहीं, बकवास की इन्फॉर्मेशन किसने क्या दिया, बस एक चीज़ रखना कि सेल्यूकस निकेटर को हराया जाता है और जो वेस्टर्न पार्ट है, ठीक है, जो वेस्टर्न पार्ट है जो रेड से मार्क है, ये सेल्यूकस निकेटर को ट्रीटी में देना पड़ता है किसको, हमारे चंद्रगुप्त मौर्य को। लेकिन ये जो इन्फॉर्मेशन है बकवास की लिखी है कि 500 एलिफेंट दिए, वाइफ दी, ये दी, सब बकवास है, कुछ याद मत रखना, सब भूल जाना। और साथ ही साथ लेकिन एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना कि भैया Megasthenes was also given to Mauryan court as a Greek ambassador, ठीक है, इसको याद रखे रहना। अब इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य की लाइफ बड़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है, काफ़ी अच्छा रूल करते हैं वो, काफ़ी अच्छे लंबे टाइम तक रूल करते हैं। और अल्टीमेटली अगर आप देखेंगे तो अपना जो सिंहासन है वो छोड़ के जो हमारे भद्रबाहु है, मैंने उनके बारे में बताया था, जो जैन को लीड कर रहे थे, वो भद्रबाहु के साथ कहाँ कर्नाटका में चले जाते हैं, श्रवण बेलगोला में, और वहाँ पर अपने आप को फाइनली मौत के सरेंडर करते हैं, मतलब स्टार्व हिमसेल्फ टू डेथ। ठीक है, समझ में आया? मतलब वो मरते नहीं हैं, मतलब इन शॉर्ट अपना जो थ्रोन है अपने सन बिंदुसार को देके चले जाते हैं। तो इस तरीके से हमारा चंद्रगुप्त maurya खत्म हो जाता है। तो चंद्रगुप्त maurya की क्या इंपॉर्टेंस है? सिर्फ और सिर्फ एक इंपॉर्टेंस है कि भाई जो हमारे चंद्रगुप्त maurya साहब हैं उन्होंने क्या किया था, क्या किया था उन्होंने, चंद्रगुप्त maurya ने वेस्टर्न बाउंड्री को सेटल किया था, वेस्टर्न बाउंड्री को सेटल किया था। क्या किया था? वेस्टर्न बाउंड्री को सेटल किया था। ठीक है, तो आई थिंक पाँच मिनट और बचे, let us try to complete this part also. Bindusara, ठीक है, आप सबको पता है कन्फ्यूजन हमेशा रहा होगा बिंबिसार और बिंदुसार में, कभी कभी कन्फ्यूज हो जाते हैं कि भैया जो बिंबिसार और बिंदुसार में डिफरेंस क्या है, बिकॉज दोनों ने एक जगह का है। तो let me tell you a story, ठीक है, let me tell you a story. देखो स्टोरी ये है कि आप सभी को पता है कि जो हमारे कौटिल्य साहब थे वो ब्राह्मण थे, ठीक है, और आपने देखा किस तरीके से हमारे जो चंद्रगुप्त maurya उनकी डेथ हुई। कैसे डेथ हुई? उन्होंने जैनिज्म को एक्सेप्ट किया और जो उनकी परंपरा थी कि भैया स्टार्व टू डेथ, उस परंपरा को फॉलो किया और अल्टीमेटली उस तरीके से अपनी मौत को गले लगाया, ठीक है, उस तरीके से अपनी मौत को गला, गले लगाया। लेकिन जो हमारे कौटिल्य साहब हैं वो एक्चुअली हिंदू किंगडम इंडिया में स्टैब्लिश करना चाहते थे, मतलब जो ब्राह्मण सिस्टम था उसको इंडिया में स्टैब्लिश करना चाहते थे। लेकिन जो किंग थे, जो किंग चंद्रगुप्त maurya थे, वो उस फेवर में नहीं थे। वो काफ़ी डाइवर्सिफाइड टाइप के पर्सन थे, काफ़ी सारे रिलीजन की रिस्पेक्ट करते थे, मतलब कौटिल्य साहब भी करते थे, ऐसी बात नहीं वो नहीं करते थे, बट फिर भी वो एक्चुअली हम कह सकते हैं कि ब्राह्मणिज्म सिस्टम इंडिया में चाहते थे। वो चाहते थे उनका जो रूलर है वो भी ब्राह्मण हो, जिससे लोग उन पर भरोसा रखें, ठीक है। अब आप ये सोचो भाई, आप यहाँ पर पॉलिटिक्स देखो, आप ये सब छोड़ दो कि हिंदू मुस्लिम क्या है, ये सब छोड़ दो, बुद्धिज्म कौन है। अब आप ये देखो, एक ब्राह्मण आपका क्या है, सलाहकार है, ठीक है, सलाहकार है, ठीक है, वो आपका सलाहकार है, ठीक है, आप ये देख रहे हैं। अब वो आपको एडवाइस कर रहा है, ठीक है, आपको एडवाइस कर रहा है, और आप हो जैनिज्म, तो आपका जो स्टांस है उनकी तरफ थोड़ा सॉफ्ट रहेगा। तो यहाँ पर जो ब्राह्मण जो किंग, मतलब जो ब्राह्मण आपका मंत्री है, वो आपको ढंग से एडवाइस नहीं दे पाएगा, ठीक है, वो आपसे ज़्यादा फ्रेंडली नहीं रह पाएगा, ठीक है, ये समझ में आ रहा है। अगर आप यहाँ पर ब्राह्मणिकल सिस्टम नहीं रखोगे, साथ ही साथ ब्राह्मण हो सकता है आपको सपोर्ट ना करे, आप बोल दे कि भैया आप जै, अगर आप जैन रूलर हो तो we are not going to support you, तो आपको जो इनकी स्पेशल नॉलेज है वो सब आपको नहीं मिलेगी, तो आप अपना एडमिनिस्ट्रेशन कैसे रन करोगे। तो ये कौटिल्य साहब को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था, बिकॉज आप देखो यहाँ पर पॉलिटिकली सोचो ना यार, हमें एक अच्छा बंदा चाहिए। अगर हमें इस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर मनमोहन सिंह मिल जाए तो कोई भी इंडियन मना नहीं करेगा, बिकॉज सब जानते हैं he is a good finance minister, ठीक है, he can run our country very well than miss, आप जानते हैं कौन है वो, ठीक है, मिसेस मिस जो भी हो। तो अल्टीमेटली सेम चीज़ यहाँ पर कौटिल्य चाहते थे, लेकिन यहाँ पर उन्होंने जैनिज्म एक्सेप्ट कर लिया, which, which was not liked by Kautilya, ठीक है, which was not liked by Kautilya. तो उन्होंने सोचा कि भैया अब ये रूलर तो मेरे किसी काम का नहीं है, मुझे कोई नया रूलर चाहिए, मुझे कोई नया रूलर चाहिए, मुझे कोई नया प्रिंस चाहिए जिसे मैं अब मैं मतलब चंद्रगुप्त maurya को हटा के कोई नया रूलर प्रेस करूँगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि भैया रूलर एकदम से अगर मर जाएगा तो लोगों का जो भरोसा है कौटिल्य साहब से उठ जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे, अ, हमारे जो उनकी वाइफ है और उनको जो कौटिल्य सा-, जो चंद्रगुप्त maurya है उनको जहर देना चालू किया, थोड़ा थोड़ा, मतलब एक एक बूंद, एक एक बूंद, एक एक बूंद, एक एक बूंद। ये सिर्फ स्टोरी है, ठीक है, इसका कोई फैक्ट नहीं है, इससे आपको याद रहेगा कि बिंदुसार और बिंबिसार में क्या डिफरेंस है। तो अल्टीमेटली हमारे जो कौटिल्य साहब है धीरे धीरे सब देते जाते हैं, लेकिन एक दिन उनको पता चलता है जो उनकी वाइफ है वो प्रेग्नेंट है और जो वो किंग है, ठीक है, मतलब जो अब नया प्रिंस आएगा अब वही सिंहासन में बैठेगा। और कौटिल्य बहुत, कौटिल्य साहब बहुत खुश थे कि मुझे बचपन से एक बच्चा ट्रेन करने को मिलेगा और मैं उसे एक्चुअली में क्या बनाऊंगा, एक ब्राह्मणिकल किंग बनाऊंगा, ठीक है। ब्राह्मणिकल किंग मतलब जो ब्राह्मण्स की सुने और ब्राह्मण्स को अच्छे सपोर्ट कर पाएंगे, ठीक है, उनको अच्छी एडवाइस मिलेंगी जो हमारे नए किंग आएंगे, ठीक है। तब होता क्या है, अब जैसे ये बात हमारे जो जो chandragupta maurya उनको पता चलती है तो वो बोलते हैं देखो भैया आपको आपका किंग मिल गया ना, आप मुझे मेरे जैनिज़्म के हाल में छोड़ दो, मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीऊँ, तो आप रख लो अपना ये बच्चा जो है इसको आप रख लो, आप, आप इसको पालो, इसको राजा बनाओ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, बस मुझे जाने दो। तो इन दिस वे ये जो हमारे chandragupta maurya है वो अपना जो थ्रोन है किन के नाम पे, हमारे बिंदुसार के नाम पे छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन अभी भी आपको समझ में नहीं आया कि इनका नाम बिंदुसार कैसे पड़ा, बिंबिसार बिंदुसार में डिफरेंस समझ में नहीं आया। अब बताता हूँ कैसे। देखो मैंने बताया कि यहाँ पर क्या जहर दे रहे थे बार बार, एक एक बूंद एक एक बूंद। तो जब ये जो हमारे बिंदुसार की जो आप जैसे जो प्रिंस पैदा होता है उसकी जो पूरी बॉडी थी वो नीली पड़ चुकी थी, ठीक है, और यहाँ जो हमारे chandragupta maurya थे वो भी छोड़ के चले गए थे। तो अल्टीमेटली अगर वो जो जहर था उनके टाइम पे और उनकी बॉडी में रहता तो जो हमारे प्रिंस थे वो मर जाते। तो आप सोचो कौटिल्य आगे कैसे इस mauryan empire को चलाते। तो उन्होंने एक वैद्य को बुलाया और उन्होंने क्या किया, वो कंप्लीट जो जहर था पूरी बॉडी से निकाल के उनकी यहाँ पर जो माथा होता है ना, जो माथा होता है वहाँ पर जो बिंदी रहती है उस फॉर्म में ला के रख दिया, मतलब पूरा जो कंप्लीट जहर था उसको नीला नीला उनके यहाँ पर सेंटर में ला के रख दिया माथे पे, जैसे बिंदी लगी रहती है। तो आप समझ में आया, मतलब जिसके माथे पे बिंदु है इट इज़ बिंदुसार और बाकी बिंबिसार। तो समझ में आया बिंदु किसके माथे में रहेगी, कौटिल्य ने जो मतलब हमारा जहर था वो माथे पे लगवाई थी। तो इस तरीके से you can remember the Bindusara and Bimbisara की दोनों में क्या डिफरेंस है। और ये सिर्फ एक स्टोरी थी, इसको वहीं पर कोट मत करना तो धज्जियाँ उड़ जाएंगी, ठीक है। सिर्फ बिंदुसार और बिंबिसार में क्या डिफरेंस है वो बताने के लिए था। ओके, तो I think we are done with the lecture. अब अगले लेक्चर से we will start with Bindusara की उन्होंने क्या क्या काम किया था, ठीक है।